नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम यहाँ पर साइंस की जो सीरीज़ हमने शुरू की है उसका पार्ट टू करने वाले हैं और इसमें मैंने विटामिन से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज इंक्लूड किए हैं। अब चाहे आप हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हो या फॉरेस्ट गार्ड की या अन्य परीक्षा की जिसमें साइंस आती है, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन की ओर यहाँ चलते हैं। तो यहाँ कहा गया है विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? क्या वो वर्णअंधता है, रतौंधी है, रिकेटस है या फिर नपुंसकता है? तो इसका आंसर सभी जानते होंगे, विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? पेंटाथेनिक अम्ल, नियासिन, पायरोडॉक्सिन या फिर बायोटीन। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका नियासिन। तो विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम नियासिन होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ चलते हैं। यहाँ कहा गया है कि विटामिन डी का प्रचुर स्रोत क्या है? ये सभी जानते हैं कि विटामिन डी का प्रचुर स्रोत सूर्य की रोशनी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। तो अब आप यहाँ देखोगे, यहाँ कहा गया है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? अब विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होने वाला रोग है रक्तअल्पता और अनीमिया। ये दोनों आपके बी एंड सी यहाँ पर दोनों आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब यहाँ कहा गया है विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? अब विटामिन सी का रासायनिक नाम हमें पता करना है। तो विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एस्कॉर्बिक एसिड। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ कहा गया है कि हरी सब्जियों में ज़्यादातर कौन सा विटामिन पाया जाता है? क्या वो विटामिन ए है, विटामिन बी, विटामिन सी या विटामिन डी? तो इसका जो सही आंसर होगा, I hope आप जानते होंगे, इसका विटामिन ए आंसर सही होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस विटामिन को प्रजनन विटामिन भी कहते हैं? क्या विटामिन डी को कहते हैं, विटामिन ई को कहते हैं, विटामिन के को या विटामिन ए को? तो ये विटामिन ई को कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखोगे, यहाँ कहा गया है विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो पहला ऑप्शन है रेटिनॉल या फिर कैल्सीफेरॉल, फ्लोक्विनिन, फ्लोक्विनोन या फिर राइबोफ्लेविन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा कैल्सीफेरॉल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि डर्मेटाइटिस रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये किस विटामिन की कमी से होता है? क्या वो विटामिन डी है, विटामिन सी, विटामिन बी या फिर विटामिन बी फाइव? तो इसका जो सही आंसर है वो है विटामिन डी। तो विटामिन बी फाइव की कमी से डर्मेटाइटिस रोग होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ कहा गया है विटामिन बी का आविष्कार किसने किया था?
तो क्या वो होलकट थे, हॉपकिंस थे, मैकुलन या फिर कश्मीर फंक ने? कश्मीर फंक ने। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मैकुलन ने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ से। अब यहाँ कहा गया है कि विटामिन बी, बी समूह विटामिन कितने विटामिनों का समूह है? तो जो विटामिन बी है कितने विटामिनों का समूह है ये? तो क्या ये 11 है, 10, 9 या 12? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ये 11 विटामिन का समूह है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? ये आपने मोस्ट इंपॉर्टेंट टिक कर लेने हैं। वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? क्या वो बी और सी है, ए डी के है, ए डी ई के है या फिर ए बी ई के है? तो वसा में घुलनशील आपके कौन कौन से हैं? तो वो हैं आपके ए डी ई और के। अब नेक्स्ट, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो उसमें कहा गया है जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं। अभी हमने पहले वसा में घुलनशील पढ़ा था, तो अब हम जल में घुलनशील पढ़ेंगे। तो क्या वो विटामिन ए और बी है, बी सी है या फिर सी डी है या फिर ए सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विटामिन बी और विटामिन सी जल में घुलनशील होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ कहा गया है विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है। अब विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? क्या वो थायमिन है, नियासिन है, पेलाग्रा है या फिर बायोटीन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा थायमिन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विटामिन बी सिक्स की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? क्या वो खून का थक्का नहीं बनने देता या फिर बालों का गिरना, बालों का सफ़ेद होना, रक्ता तथा त्वचा रोग? तो इसका जो सही आंसर होगा विटामिन बी सिक्स की कमी से अरक्ता तथा त्वचा रोग होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो निकोटिनेमाइड किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो क्या वो विटामिन बी वन का है, विटामिन बी टू का है, विटामिन बी थ्री का या विटामिन बी फाइव का है? तो ये विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है। किसका? विटामिन बी थ्री का ये रासायनिक नाम है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग रतौंधी है, रिकेटस, स्कर्वी या फिर वेरी वेरी। तो इसका आंसर आप जानते होंगे विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि पायरोडेक्सिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? क्या वो विटामिन बी फाइव है, विटामिन बी सिक्स है, विटामिन बी नाइन या फिर विटामिन बी टू? तो ये सही आंसर हो जाता है विटामिन बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन नाम है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर कहा गया है विटामिन बी टू की कमी से होने वाली विकृति है। तो विटामिन बी टू की कमी से क्या होता है? तो ऑप्शन आपके पास है जोड़ों का दर्द, बाल सफेद होना, त्वचा का फटना या फिर त्वचा का पीला पड़ना। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा त्वचा का फटना। विटामिन बी टू की कमी से त्वचा फटती है।
अब किस विटामिन में नाइट्रोजन पाया जाता है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या वो विटामिन बी है, विटामिन सी, विटामिन डी या विटामिन ई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विटामिन बी में क्या नाइट्रोजन पाया जाता है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कोई क्वेश्चन आपको लगता है कि ये गलत है तो उसे कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि मैं उसे आने वाली वीडियोज़ में सुधार सकूं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।